अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। चलें जी, आज मेरे किचन का सबसे पहला व्लॉग मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। हाँ आज मैं आपको दूँगी ड्रम स्टिक की रेसिपी। इसको हम रोस्ट की तरह तैयार करेंगे। ठीक हो गया। अभी तो मैंने ये चिकन वॉश कर लिया था लेग पीस को, और अब मैं इसको कट लगा रही हूँ। ज़रा डीप डीप ना जो बोन होती है ना, बोन तक मैंने इसके कट लगाए हैं, ज़्यादा डीप करके। क्योंकि जितने अच्छे डीप आप कट लगाएंगे ना, उतना अच्छा मसाला इसमें रचेगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा स्पाइसी इसमें डलने नहीं है। जी, ये मैंने वन के जी ले ली थी ड्रम स्टिक्स। <clears throat> कभी सात आती हैं <clears throat> तो कभी आठ आ जाती हैं, कभी नौ आ जाती हैं वन के जी के अंदर ना ड्रम स्टिक। अब मैंने इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी तकरीबन four to five table spoon या हाफ़ कप के करीब सिरका, और इसको ना अब मैंने भिगो देना है, ठीक है। जितना इसके अंदर ये ड्रम स्टिक है ना, तकरीबन इतना मैंने पानी डालना है ना कि ये डीप हो जाए अच्छी तरह से। अब मैं इसको आधे घंटे के लिए छोड़ दूँगी। अच्छा हाँ, आज तो मेरा लहसुन अदरक भी बनाने वाला था, तो फिर मैं उसकी तरफ लग गई। लहसुन तो मैंने छील लिया हुआ था, वो भी वन के जी था। तो उसके बाद ये अदरक थी हाफ़ के जी। तो जो लहसुन था ना, वो मैंने हाफ़ के जी लिया लहसुन और हाफ़ के जी लिया मैंने अदरक। तो अब मैंने इसका, अभी तो मैं अदरक छील रही हूँ, फिर मैंने इसका पेस्ट बनाना था। मेरा बिल्कुल ख़त्म हुआ हुआ था लहसुन अदरक ना, मैं एक ही दफ़ा ज़्यादा बना लेती हूँ। <clears throat> वीडियो का साउंड मैंने म्यूट किया हुआ, नहीं तो बहुत शोर आ रहा था, बहुत ज़्यादा। अच्छा वो आ, किसी का ना लहसुन अदरक काला हो जाता है तो हमारा नहीं होता, क्योंकि ना मुझे मेरी कज़न ने बताया था कि जब आप ग्राइंड कर रहे हो ना, इसके अंदर ज़रा वन पिंच आप हल्दी डाल दें और one to two table spoon आप ऑयल के डाल देना, तो आपका लहसुन अदरक काला नहीं होता। तो मैंने अभी इसमें भी ऐड किया था, तो मैं इसको मिक्स कर रही थी। उसके बाद अब मैं इसे कंटेनर में डाल दूँगी। समटाइम्स मैं पता है क्या करती हूँ, इसको आइस क्यूब्स में भी फ्रीज़ कर लेती हूँ। जब मैंने बहुत ज़्यादा बनाना हो ना, टू थ्री के जी बनाना हो तो तो तब मैं ना इसको आइस क्यूब में ना फ्रीज़ कर लेती हूँ, उसके क्यूब्स निकाल के फिर पैकिंग में डाल के रख लेती हूँ। लेकिन अभी ना मैंने जार में ही डाल दिया था। अच्छा तो अब आते हैं हम ड्रम स्टिक की मैरिनेशन की तरफ। मैंने इसके अंदर डाला है लहसुन अदरक पाउडर, क्योंकि आप वैसे पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन ना ये ज़्यादा तेज़ होता है। इसका फ्लेवर जो होता है ना लहसुन अदरक पाउडर का, बहुत तेज़ होता है। तो जब इस तरह की जैसे ब्रोस्ट वगैरह बनाना हो ना, तो मैं लहसुन अदरक पाउडर ही डालती हूँ। <clears throat> हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया था, क्योंकि मैंने पहले भी इसमें नमक डाला हुआ था जब भिगोया हुआ था। फिर मैंने इसमें डाला है काली मिर्च वन टीस्पून मैंने काली मिर्चें डाली हैं। उसके बाद मैंने टू टेबल स्पून इसमें सिरका डाला और फोर टू फाइव टेबल स्पून मैंने इसमें डाला ये चिली पाउडर नहीं, कौन सा ये चिली सॉस डाला। चिली सॉस डाल के मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया <clears throat> अभी एक दिन के लिए अगर।